आप देख रहे हैं MNS news, सच जरूरी है।
नमस्कार, MNS news live में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं आपके साथ ऋषि अंसारी। आइए देखते हैं देश और दुनिया की तमाम बड़ी खबरें। 51,000 युवाओं को मिली सरकारी नौकरी, PM Modi ने बांटे अपॉइंटमेंट लेटर। जी हां, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने आज 26 सितंबर को वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए करीब 51,000 यूथ को अपॉइंटमेंट लेटर बांटे हैं। उन्होंने रोजगार मेला के तहत सुबह 10:30 बजे देश भर में 46 स्थानों पर आयोजित कार्यक्रम में वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए विभिन्न सरकारी विभागों और संगठनों में नवनियुक्त 51,000 अभ्यर्थियों को नियुक्ति पत्र सौंपे हैं। जी हाँ, प्रधानमंत्री मोदी ने रोजगार मेला के दौरान नए नियुक्ति लोगों को संबोधित करते हुए कहा, मैं उन सभी नवयुक्त रंग रूटों को बधाई देता हूं जिन्हें आज रोजगार मेले के तहत नियुक्ति पत्र मिले हैं। उन्होंने कहा, कई महिलाओं को भी आज नियुक्ति पत्र मिले हैं। आज भारत की बेटियां अंतरिक्ष से लेकर अनेक कीर्तिमान बना रही है। PM Modi ने कहा, महिलाओं ने हमेशा एक नई ऊर्जा के साथ कई क्षेत्रों में बदलाव लाया है। PM Modi ने कहा, आज हमारा देश ऐतिहासिक उपलब्धियों और फैसलों का महाव बन गया है। कुछ दिन पहले ही देश की आधी आबादी को नारी शक्ति वंदन कानून के रूप में बहुत बड़ी ताकत मिली है। महिला आरक्षण बिल जो पिछले 30 वर्षों से लंबित था, अब वो दोनों सदनों द्वारा रिकॉर्ड मतों से पारित किया गया है। ये निर्णय देश की नई संसद के पहले सत्र में लिया गया। एक तरह से नई संसद में देश के नए भविष्य की शुरुआत हुई है। जी हाँ, प्रधानमंत्री मोदी ने कहा, देश ने 2047 तक विकसित भारत बनने का संकल्प लिया है। अगले कुछ सालों में हम तीसरी सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था बनने जा रहे हैं। इस अवधि में प्रत्येक सरकारी कर्मचारी एक बड़ी भूमिका निभाने जा रहे हैं। उन्होंने कहा, आप उस पीढ़ी का हिस्सा है जो प्रौद्योगिकी के साथ बड़ी हुई है। आप अपने कार्य क्षेत्र में प्रौद्योगिकी का उपयोग करने की आवश्यकता है। जी हाँ, बढ़ते हैं अगली खबर की तरफ। आज यूएन जनरल असेंबली में गरजे विदेश मंत्री जयशंकर, कनाडा से लेकर पाकिस्तान तक सभी को देंगे करारा जवाब। जी हाँ, भारतीय विदेश मंत्री आज संयुक्त राष्ट्र महासभा यानी यूएनजीए में अपना संबोधन देने जा रहे हैं। उनका संबोधन कई मायनों में बड़ा अहम रहेगा, जिस पर दुनिया की नजर है। वे ऐसे समय अपना वक्तव्य दे रहे हैं जब पाकिस्तान खालिस्तान आतंकी हरदीप सिंह निज्जर की हत्या के बाद कनाडा के पीएम ने भारत सरकार के विरोध में बयान साधा है। वहीं कनाडा की कंट्रोवर्सी के बीच पाकिस्तान ने भी मौके का फायदा उठाकर भारत की इंटेलिजेंस एजेंसी रॉ के बारे में अनर्गल बोला है। जी हाँ, आज विदेश मंत्री एस जयशंकर इन सब बातों पर करारा जवाब देंगे। उनके व्यक्तित्व पर दुनिया की नजर है। पाकिस्तान ने भी उगला था भारत का खिलाफ जहर। जी हाँ, इससे पहले ट्रूडो ने आरोप लगाया था कि निज्जर की हत्या में भारत के शामिल होने की विश्वसनीय आरोप है। अमेरिका ने भी कनाडा के सुर में सुर मिलाते हुए भारत से जांच में सहयोग की मांग की। यही नहीं, पाकिस्तान ने इस मौके पर भारत के खिलाफ संयुक्त राष्ट्र महासभा में जमकर जहर उगला था। विदेश मंत्री एस जयशंकर ने इसके भाषण पर अब दुनिया की नजरें टिकी हुई है। भारत अभी इंतजार कर रहा है कि कनाडा कानूनी सबूत मुहैया करार, जिसमें वो दावा कर रहे हैं कि भारत का निज्जर हत्याकांड से संबंध है, वह भी तब जब ट्रूडो से सिख राजनीतिक उन्हें इस मुद्दे को ठंडे बस्ते में नहीं जाने देगी। जी हाँ, भारत अभी देखेगा कि कनाडा जो भी साक्ष्य देता है वह कानूनी प्रक्रिया में कहीं टिक पाएगा या नहीं। दरअसल कनाडा के पीएम जस्टिन ट्रूडो को खालिस्तान समर्थक की पार्टी समर्थन दे रही है, इसलिए वे खालिस्तानियों के समर्थन और भारत के विरोध में बिना साक्ष्य के बयान दे रहे हैं। कनाडा की राजनीति से सिख वोट बहुत महत्व रखते हैं। यही वजह है कि इस साल 2015 में कनाडा के पूर्व प्रधानमंत्री स्टीफन हार्पर ने पीएम मोदी से अनुरोध किया था कि वह ब्रिटिश कोलंबिया के सरे में स्थित गुरुद्वारे में दौरा करने के लिए अनुरोध किया था। अमेरिका को भी संदेश देंगे जयशंकर। जी हाँ, इस बीच कनाडा ने भारत के लिए अपनी ट्रैवल एडवाइजरी जारी की है और कनाडा के लोगों से सतर्क रहने के लिए कहा है। माना जा रहा है कि कनाडा के इन बेबुनियादी आरोपों पर विदेश मंत्री एस जयशंकर संयुक्त राष्ट्र महासभा में करारा जवाब देंगे। जी हाँ, जयशंकर के भाषण में न केवल कनाडा और पाकिस्तान के लिए बल्कि अमेरिका के लिए भी बड़ा संदेश हो सकता है। अब तक कई बार जयशंकर पश्चिमी देशों के आरोपों के धज्जियां उड़ा चुके हैं। अमेरिका को भी परोक्ष रूप से जयशंकर आईना दिखा सकते हैं। इस भाषण के बाद जयशंकर वॉशिंगटन जाएंगे और वहां पर बाइडेन प्रशासन के अधिकारियों से मुलाकात करेंगे। इसी तरह की दिन भर की तमाम बड़ी खबरों से फिर कराओगे आपका रूबरू। तब तक देखते रहिए MNS news network. मेरे साथ ये निरंजन के साथ नमस्कार।
ये है MNS news network और आप देख रहे हैं MNS news.